हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सिकल सेल एनीमिया अर्थात हंसियाकार अरक्तता के बारे में समझेंगे। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सिकल सेल एक अनुवांशिक बीमारी है जो माता-पिता से संतानों में जाता है। इस बीमारी में हीमोग्लोबिन के प्रभाव के कारण सामान्य आरबीसी के जगह में हंसियाकार आकार के आरबीसी बनने लगते हैं। ऐसा क्यों होता है, इसके क्या प्रभाव पड़ेंगे, आइए इसको समझते हैं। देखिए, सिकल सेल एनीमिया मेंडलीय विकार है। मेंडलीय विकार उन विकारों को कहा जाता है जो एक कारक अर्थात अभी जिसको जीन कहा जाता है, एकल जीन के कारण होते हैं। अर्थात सिकल सेल एनीमिया एकल जीन उत्परिवर्तन, जिसको कि आप बिंदु उत्परिवर्तन या पॉइंट म्यूटेशन भी कह लें, इसका उदाहरण है। इसका जीन कहाँ होता है? देखिए, यह अलिंग गुणसूत्र पर अर्थात दैहिक गुणसूत्र या ऑटोसोम्स पर अप्रभावी रूप से पाया जाता है। ध्यान दीजिए, अप्रभावी रूप से, अर्थात जब एक कारक सिकल सेल का होगा तो उस व्यक्ति में लक्षण नहीं दिखाई देंगे जब तक कि दोनों कारक उसमें उपस्थित न हो। अब यहां पर समझिए कि हीमोग्लोबिन जो है ये एक प्रोटीन है और इस प्रोटीन में चार पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं हैं। इसकी चारों श्रृंखलाओं को alpha one, alpha two, beta one और बीटा टू कहा जाता है। हीमोग्लोबिन आरबीसी की सतह पर लाखों की संख्या में पाए जाते हैं और यही हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को ग्रहण करते हैं। अब ध्यान दें कि चूंकि प्रोटीन है, प्रोटीन का निर्माण किसके द्वारा होता है? एमआरएनए के द्वारा। एमआरएनए पर जो कोडान डीएनए बनाता है उसी कोडान के हिसाब से एमिनो अम्ल आकर जुड़ते हैं और उसके प्रकार के हिसाब से प्रोटीन बनता है। यदि हमको सामान्य प्रकार का हीमोग्लोबिन चाहिए तो जो बीटा की श्रृंखला है, इन दोनों बीटा श्रृंखलाओं पर छठवें स्थान पर क्या होगा? ग्लूटामिक अम्ल। उसके लिए एमआरएनए पर क्या कोड होगा? जीएजी। ये कोड कौन बनाता है? डीएनए पर सीटीसी। देखिए, पूरा खेल यहीं से प्रारंभ हो जाता है। इसमें जो पॉइंट ये दिख रहा है टी, इस न्यूक्लियोटाइड पर म्यूटेशन हो जाए, टी के स्थान पर क्या आ सकता है? डीएनए है तो या तो ए आएगा या टी, इसके स्थान पर मान लीजिए ए आ गया। ध्यान रखिए कौन सा स्थान बता रहा हूं, छठवें स्थान पर। यहां पर यदि आ गया ए, तो अब जो एमआरएनए बनेगा उस पर जो कोडान होंगे उस कोडान में जीएजी ना होकर के क्या होगा? जीयूजी। जीएजी किसको कोडित करता है? ग्लूटामिक अम्ल को। जीयूजी कोडित करता है वेलिन को। तो इसमें जो बीटा श्रृंखला बन रहा है उसमें कोई भी एक बीटा श्रृंखला जिसमें छठवें स्थान पर वेलिन आ गया, इस वेलिन आने के कारण हीमोग्लोबिन का एक बीटा श्रृंखला प्रभावित होता है, जिसके कारण पूरा हीमोग्लोबिन प्रभावित हो जाता है और यह ऑक्सीजन का ग्रहण नहीं कर पाता उस निम्न ऑक्सीजन तनाव के कारण। देखिए, इसकी सतह पर लाखों की संख्या में हीमोग्लोबिन पाए जाते हैं, वो हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन का ग्रहण नहीं कर रहा है, जिसके कारण यहाँ पर निम्न ऑक्सीजन तनाव हो गया। उस तनाव के कारण जो आरबीसी है इसका आकार बदलकर हंसिया के आकार का हो गया और इसी को कहते हैं सिकल सेल एनीमिया। और इसका मुख्य कारण है इसी डीएनए में पॉइंट म्यूटेशन, एकल जीन परिवर्तन। इसी जीन में रूपांतरण के कारण यह बीमारी होता है। इसी को पॉइंट के रूप में यहाँ लिखा गया है। देखिए, जीन में सामान्य आरबीसी के लिए क्या है, सीटीसी। ये जब एमआरएनए बनाएगा तो छठवें कोडान जीएजी होगा। जीएजी किसको, ग्लूटामिक अम्ल को कोडित करता है और उसके कारण सामान्य हीमोग्लोबिन बनेगा और आरबीसी सामान्य होगा। अब जब इसमें रूपांतरण हो गया तब क्या होगा, देखिए सिर्फ एक रूपांतरण से इस टी के जगह में ए आ गया तो सी ए सी वहां पर डीएनए में होगा। इसके कारण जो एमआरएनए बनेगा उस पर जो कोडान बनता है छठवें स्थान पर वो हो जाता है जीयूजी। इस कोडान के कारण ग्लूटेमिक अम्ल के स्थान पर कौन सा अम्ल आकर जुड़ेगा, वेलिन। वेलिन एमिनो अम्ल आकर जुड़ता है, जिसके कारण हीमोग्लोबिन असामान्य हो जाएगा और उसके असामान्य होने के कारण निम्न ऑक्सीजन तनाव उत्पन्न होता है, जिसके कारण आरबीसी भी हंसियाकार हो जाता है। तो उसी को पॉइंट के रूप में यहाँ पर लिखा गया है। ध्यान रखना है कि इसमें हीमोग्लोबिन के बीटा ग्लोबिन श्रृंखला की छठवीं स्थिति में परिवर्तन होता है। अब बात करें कि यदि आरबीसी उस तरह का हो जाए तो उसके कारण क्या प्रभाव पड़ेंगे। तो यहाँ पर O2 ग्रहण क्षमता में कमी हो जाता है, जिसके कारण निश्चित है ऑक्सीजन कोशिकाओं को चाहिए ऊर्जा उत्पादन के लिए, तो नहीं मिलेगा तो थकान होगा। और दूसरा, आरबीसी का जीवन काल इसमें 100 से 120 दिन होता है, तो वहाँ पर घटकर 15 से 20 दिनों का हो जाता है। इसको हम थोड़ा पॉजिटिव मान सकते हैं। देखिए, सिकल सेल एनीमिया वालों में मलेरिया के प्रति प्रतिरोधात्मक क्षमता होता है, अर्थात इनमें मलेरिया रोग नहीं होता है। इसका कारण है कि मलेरिया का जो परजीवी है प्लाज्मोडियम, वो मनुष्यों में आरबीसी के भीतर अपना जीवन चक्र पूरा करता है। जब उसको इस तरह का आरबीसी नहीं मिले, अर्थात इस तरह का आरबीसी मिलता है, तो यहाँ पर उसका जीवन चक्र पूरा नहीं हो पाता, इसलिए ऐसे व्यक्तियों में मलेरिया का रोग नहीं होता। सिकल सेल एनीमिया सबसे ज़्यादा नुकसानदायक तब होता है जब उसके दोनों अलिंग गुणसूत्र के जो जोड़े हैं उन जोड़ों पर ये कारक या जीन उपस्थित हो, क्योंकि तभी वह मनुष्य या वह व्यक्ति रोगी होगा, अन्यथा एक में पाया जाता है तब ये वाहक होते हैं। तो आइए हम इसकी वंशागति को भी समझते हैं कि कैसे यह जनक से संतानों में जाता है।
तो देखिए यहाँ पर जो अलिंग गुणसूत्र है उसके दोनों जोड़े को, पूरे भाग को नहीं बल्कि हम उसमें जो हीमोग्लोबिन बनाता है उस कारक या जीन को यहाँ पर बना लेते हैं। ये एक जनक का हो गया और ये हो गया दूसरे जनक का। इसको मान लेते हैं कि ये जीन सामान्य प्रकार का हीमोग्लोबिन बनाएगा। अब इसमें सिकल सेल एनीमिया का यदि जीन हो किसी एक में, दो जोड़े में से किसी एक में, तब ऐसे व्यक्तियों में इसके लक्षण नहीं दिखाई देंगे, ये सिर्फ वाहक होंगे। और यदि दोनों में उपस्थित है तब ये रोगी होंगे, ज़्यादा लंबे समय तक सर्वाइव नहीं कर सकते। तो इनका वंशागत पढ़ने का तो ज़रूरत नहीं है, हम इस कंडीशन में पढ़ सकते हैं वाहक। इधर भी वही कंडीशन होगा, इसमें भी हम सिर्फ वाहक को ले लेते हैं, क्योंकि जब तक माता पिता दोनों वाहक नहीं होंगे तब तक संतानों में यह लक्षण नहीं दिखाई देगा। तो एक को मान लेते हैं वाहक माता और दूसरे को मान लेते हैं वाहक पिता। इनसे युग्मक बनेगा, दो प्रकार के युग्मक बनेंगे, अर्थात ये विषम युग्मक ही होंगे। अब देखिए कौन सा युग्मक किससे मिलता है, तो इसको पहले इन दोनों से मिला लेंगे। इस तरह से आप खींचिए ऐसे दो लाइन, और इस पहले वाले को इस दोनों से मिला दीजिए। उसके बाद इसके पास ऐसे दो लाइन खींचिए और इसको भी ऐसे इन दोनों के साथ मिला दीजिए। यहाँ कौन सा कारक आया देखिए, एच बी एच बी, यहाँ पर एच बी एच बी, लेकिन एक के पास सिकल सेल बनाने वाला जीन उपस्थित है। यहाँ पर देखिए एच बी और ये वाला एच बी, इसके पास भी सिकल सेल बनाने का कारक उपस्थित है। और लास्ट वाले में इसके पास दोनों में सिकल सेल बनाने का कारक या जीन उपस्थित है। ऐसा जो संतति है ये कैसा होगा, सामान्य, इसमें कोई भी लक्षण नहीं दिखाई दे रहे हैं। इन दोनों में देखिए एक एक कारक उपस्थित है, तो ये कैसे होंगे, वाहक, रोगी नहीं होंगे, वाहक होंगे। इसमें सिकल सेल का लक्षण दिखाई नहीं देगा। यहाँ पर ये जो है जिसमें दोनों सिकल सेल के कारक उपस्थित हैं, इसलिए यह संतति रोगी होगा।
तो एक अनुपात दो अनुपात एक। तो इस प्रकार ये देखिए मेंडल के नियम के अनुसार इसमें एक अनुपात दो अनुपात एक के रूप में संतति प्राप्त हो रहे हैं। अर्थात चार संतानों से तुलना करें तो चार में एक सामान्य होता है, चार में दो वाहक होंगे और एक रोगी होगा। तो ध्यान दीजिए, रोगी संतान कब होते हैं? जब वाहक माता और पिता दोनों हों। कोई एक वाहक होगा तो हमको रोगी संतति प्राप्त नहीं होंगे। तो इस तरह से आप सिकल सेल के बारे में समझ गए होंगे, साथ ही साथ इसकी वंशागति को भी समझ गए होंगे। यदि वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए।